नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel share market analysis में। गाइस, बाजार में तूफानी तेजी आती हुई देखिए, हालांकि अगर आप पॉइंट्स वाइज या फिर परसेंटेज वाइज देखेंगे तो आपको उतनी बड़ी तेजी नहीं दिखेगी, लेकिन अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक देखेंगे तो यहां आज ऐसे न जाने कितने स्टॉक्स हैं जो शानदार ब्रेकआउट देते हुए दिखे हैं एंड लगभग 5 से 10% की तेजी है। अगर आप निफ्टी को देखोगे तो लगभग आधे परसेंट की मामूली सी तेजी है, लेकिन इस मामूली तेजी में बहुत बड़े लेवल सामने आ रहे हैं। 15,600 के ऊपर की क्लोजिंग अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है एंड मैं आप सभी से 2-3 दिन से कंटिन्यू शेयर कर रहा हूं 15,660 जो कि मई मंथ के हाइज थे, अगर वो निकल जाते हैं, मान लीजिए आज अमेरिका के बाजार में सेशन अच्छा हो जाए, कल संकेत अच्छे आ जाएं एंड 15,700 के ऊपर टिक जाएं हम, तो सीधे 17,200 तक की रैली हमारे बाजार में आ सकती है। ऐसे में कुछ स्टॉक्स आप सभी के साथ शेयर करने जा रहा हूं मैं, जो आपको अच्छा मुनाफा बना के दे सकते हैं शॉर्ट टर्म में। तो चलिए एक एक करके सब कुछ आप सभी के साथ शेयर करता हूं, वीडियो को आगे बढ़ाता हूं। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाएं ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस, ये वीडियो आपको समझ में आए, पसंद आए, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज यार इसको लाइक भी कर देना। दोस्तों, अगर आप दुनिया के सबसे बड़े ब्रिज के बारे में जानना चाहते हैं जो कि हमारे भारत में निर्माण हो रहा है, तो उस पे आज मैंने अपने दूसरे चैनल पे पहली वीडियो बनाई है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। यहीं कहीं मैं मेंशन कर दूंगा, पोस्टर भी, आप वो भी चेक कर सकते हैं। देखिए, बाजार की बात तो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दी, निफ्टी की बात शेयर कर दी, बैंक निफ्टी में हल्की ज्यादा तेजी थी एंड दोनों ही जगह आपको ब्रेकआउट आता हुआ दिखाएगा। एडवांस शेयर्स की बात करूं तो 1235 शेयर्स एडवांस थे, जिसके सामने 716 शेयर्स डिक्लाइन हुए। अगर मार्केट की ओवरऑल बात करें तो मिड कैप इंडेक्स लगभग 1.5% तेजी में थी एंड स्मॉल कैप लगभग 0.8%। Nifty Sensex आधे आधे परसेंट एंड बैंक निफ्टी में 0.64% के लगभग की तेजी थी। आज के आउट परफॉर्मेंस की बात करें तो पीएसयू बैंक्स की तरफ से आउट परफॉर्मेंस I and worst performance की बात करें तो फार्मा आज कहीं ना कहीं हल्की कमजोरी के साथ ट्रेड करता हुआ दिखा। निफ्टी से इंडसइंड बैंक अपने रिजल्ट्स के बाद 8% की तूफानी तेजी दिखाता हुआ दिखा, वहीं बजाज फाइनेंस में भी 3% की तेजी थी। अगर ओवरऑल देखें तो कहीं ना कहीं मार्केट में 42 शेयर्स निफ्टी के पॉजिटिव रहे, जिसके सामने 8 शेयर्स नेगेटिव थे। नेगेटिव की बात करें तो जैसा कि मैंने कहा फार्मा से थोड़ी प्रॉब्लम थी, तो डॉक्टर रेड्डी लगभग 2% वीक था। कोटक महिंद्रा बैंक में भी 1.5% की कमजोरी थी। SBI life, Cipla, Tech Mahindra, Reliance, JSW steel, HDFC bank, ये कुछ स्टॉक्स थे जो आपको कमजोरी के साथ ट्रेड होते हुए दिखे। कुछ स्टॉक्स जो कहीं ना कहीं टेक महिंद्रा की, जैसे कि मैंने बोला कमजोरी, लेकिन स्टॉक 30 रुपए पर शेयर का आज डिविडेंड एडजस्ट हुआ है।
अगर आप टेक महिंद्रा देखें तो बारह तेरह रुपए गिरकर बंद हुआ है, तीस रुपए का डिविडेंड, दैट मींस ऑलमोस्ट सत्रह रुपए पॉजिटिव आप देख सकते हैं कि बंद हुआ है, आप कह सकते हैं। तो टेक महिंद्रा, कुछ स्टॉक्स इसी तरीके से आपको आज के सेशन में एक्स डिविडेंड होते हुए ट्रेड देखे। कुछ स्टॉक्स में न्यूज बेस्ड एक्शन भी काफी हैवी रहा आज के सेशन में। अगर बात करें न्यूज बेस्ड स्टॉक्स की तो कहीं ना कहीं रामकृष्ण फॉर्जेंस में साढ़े सात, साढ़े छह परसेंट की तेजी देखनी है आपने रिजल्ट्स के बाद। हिंदुस्तान जिंक में डेढ़ परसेंट के करीब की तेजी, पीवीआर में अच्छा उछाल देखने को मिला, काजारिया सेरेमिक्स। लेकिन इतनी सब कुछ बताऊंगा जिसका कोई फायदा नहीं तो कोई फायदा ही नहीं वीडियो का। अब बात करते हैं हमें कौन से स्टॉक्स पे ध्यान देना चाहिए। तो मैं आप सभी के साथ कुछ स्टॉक्स लेके आया हूं जहां पे कल के सेशन में बड़ा एक्शन हो सकता है। देखिए, अल्ट्राटेक सीमेंट में एक ब्रेकआउट और एक अच्छी तेजी का संकेत आ रहे हैं, बट यहां पे कल के सेशन में क्वार्टर वन के रिजल्ट्स भी आएंगे, तो ये मेरे लिए एक पॉजिटिव स्टॉक है, बट इसके रिजल्ट्स कहीं ना कहीं थोड़े नेगेटिव साइड पे आ सकते हैं, तो देखना होगा रिजल्ट्स कैसे आते हैं। उसके बाद इस स्टॉक में अगर रिजल्ट्स अच्छे आए तो पोजीशन बनानी चाहिए। मेरे ऊपर के टारगेट्स हैं लगभग लगभग ये स्टॉक मुझे लगता है कि 63 टू 6400 की तरफ जाने के लिए तैयार है। लगभग चौवन सौ पचपन सौ रुपए के भाव पर जब बड़ी गिरावट आई थी, आपसे कहा था कि ये स्टॉक बेचना नहीं है, यहाँ से पंद्रह से बीस परसेंट आप बहुत जल्दी बनाओगे। तीन से छह महीने का टाइम मांगा था, लगभग डेढ़ दो महीना ही हुआ है एंड आपने पैसा बनाया है दस परसेंट, मुबारक हो। और स्टॉक्स की बात करूं तो आज के सेशन में कहीं ना कहीं केमिकल स्टॉक्स में तूफानी तेजी थी। दीपक नाइट्राइट की बात करूं तो छह परसेंट स्टॉक ऊपर आया है एंड डे हाइस के पास ही ऑलमोस्ट क्लोजिंग देता हुआ दिखा है, विद वॉल्यूम स्टॉक में तेजी बनी है। मुझे लगता है इसमें एक जो ब्रेकआउट हुआ है एटीन हंड्रेड फिफ्टी के ऊपर, लगभग स्टॉक टेन जून, दस जून के बाद आज पहली बार स्टॉक 1850 के ऊपर निकला है। स्टॉक में लगभग दो हजार रुपए तक की रैली बन सकती है। बहुत बड़ी रैली की बात कर रहा हूं, इसके लिए आपको समय भी देना पड़ सकता है, लेकिन स्टॉक वहां तक जा सकता है। उन्नीस सौ, साढ़े उन्नीस सौ तक तो इजीली आपको मिल जाएगा, वहां पे प्रॉफिट बुक करने की भी सोच सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं प्रॉफिट बुक करना। गाइस आईटी स्टॉक्स की बात करूं तो ये आपके एक्शन में होने चाहिए। देखिए कंटिन्यू तेजी बनती हुई दिख रही है। Infosys, TCS, HCL Tech, Tech Mahindra भी मैं तो कहूंगा पॉजिटिव था क्योंकि तीस रुपए पर शेयर का डिविडेंड था, तो ये सारे स्टॉक आपकी नजर में होने चाहिए। मेटल स्टॉक्स में टाटा स्टील मुझे काफी अच्छा लग रहा है, 920 के ऊपर आज भी बंद होता हुआ दिखा है क्लोजिंग में, तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक पे भी आपको ध्यान रखना चाहिए। नाइन हंड्रेड एंड इनफैक्ट आप 915 के एसएल के साथ मात्र 15 से 20 रुपए का एसएल रख के इसको बाय कर सकते हैं, 960 तक के टारगेट्स आएंगे। तो ये मेरे कुछ स्टॉक्स हैं जो मैंने आप सभी के साथ शेयर करा। मुझे लगता है बाजार में अगर सोलह सात सौ की क्लोजिंग मिली तो 500 पॉइंट्स की रैली होगी। फिर तो मैं आपसे ये कह रहा हूं, बैंकिंग से कुछ भी उठा लो, आईटी से कुछ भी उठा लो, इनफैक्ट पूरी निफ्टी में कुछ भी उठा लो, पैसा बन जाएगा आपका। तो ये मेरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.